क्लिक था सब्सक्राइब बटन एंड टेस्ट बेल आइकन एंड मोर आप्टेप्स वेलकम बैक्स प्रेंज ने टॉर्किंग गुरुजी चैनल में आपको बहुत स्वागत हैं आई होब आप लोग अच्छे होंगी तो आज से हम लोग एक न्यूग सेरीज स्टार्ट कर रहे हैं वह हैं एकसें सर्वर सो हम लोग XN server के ऊपर आज से हम लोग total introduction देखेंगे then यहाँ पर हम लोग कोई भी XN server का practical नहीं देखेंगे so आज हम लोग totally introduction देखेंगे तो देखें, introduction में आज हम लोग पहले देखेंगे जो XN server क्या है then XN server का हम लोग किसलिए use करते हैं Then Xn server को हम लोग क्या ही है से टाउंलोड करेंगी Then Xn server को कौन सा आपरेटिंग सिस्टेम में इंस्टालेशन करेंगी Then अगर आप Xn server के ऊपर ग्लोबाली एक्जम देना चाहते हैं तो एक्जम कैसा होगा Then Eक्जम का कोड क्या है तो मैं सारा details मैं share करूंगी तो प्लीज इस वीडियो को जरूर एंट तक देखें अगर आप एंट तक नहीं देखेंगे तो आपको problem आ सकती है और प्लीज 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 इस वीडियो को like करना ना भूलिए तो एक like से मुझे बहुत सरा motivation मिलती है एंट इस वीडियो को share जरूर करिए तो अगर आप लोग ने अभी तक भी नेटॉकिंग गुरूजी चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को please subscribe कर लिजिए और बेल आइकान को press करना ना भूलिए जब भी आप बेल आइकान को press करेंगे तो वहाँ पर आपको all notification का icon मिल जाएगा आप जरूर all notification को भी press कर दीजिए तीस से आपको और भी benefit होगा अगर मेरे चैनल में आप पहले से subscribe है तैंक यू सो मच अगर आप social networking site से जूनना चाहते तो इस वीडियो की डेपसेशन लिक में all social link site अविलेबल है आप वहाँ पर जाएए पेज को like करिए and follow भी करिए आप वहाँ बर भी बहुत सारा information आपको मिल जाएगा तो देखें थोड़ी दिन पहले मैं आप लोग के लिए एक टुटिरल दिये थे तो इस पर आप वाच कर लेंगे तो आपको वहाँ बहुत सारा information मिल जाएगा तो चलिए हम लोग देखते हैं कैसे हम एक्सेंट सर्वार का introduction तो चलिए तो देखें Microsoft एक्सेंट सर्वार इस ए मेल सर्वार जो एक्सेंट सर्वार जो हम लोग बोलते हैं उसको हम लोग मेल सर्वार बोलते हैं okay then developed by Microsoft यह Microsoft ने इसको त्यार किया है then it run only windows server operating system यह only windows server operating system के उपर ही run कर रहेगा and जो भी others OS है उसके उपर यह run नहीं होगा then the first version was called exchange server 4.0 जब exchange server first time जो launch वी थी जो उसका जो version था ओर था 4.0 then उसके बात और भी भड़ा version आने लगा है then अभी तो latest version आ चुका है okay then इसके बात exchange server use a proprietary protocol API to talk email client okay तो देखिए इसका मतलब क्या है जो देखिए exchange server जो होती है ठीक है then उसके साथ और भी तो client उसके साथ connected रहती है जो देखिए exchange server का जो client के साथ जो connected रहती है then उसके साथ communication करने के लिए यहाँ पर in API protocol का use करते हैं okay but subsequently added support for pop3 IP, IMAP and EAS जो यह जो देख रहे है pop3, IMAP and EAS यह सब और भी protocol बात यहाँ पर add हुई है इससे पहले यह नहीं था इससे पहले only for the MAPI only था then जितना दिन और भी upgrade होने लगा है exchange server और भी protocol यहाँ पर add हो गया है okay then इसके बाद the standard SMTP protocol is use communication to other internet mail server जो देखिए जो standard SMTP यह जो देखिए SMTP एक protocol है okay जो देखिए standard SMTP protocol is use यहाँ पर use होती है to communication यहाँ पर communicate भी करती है तो other internet mail server जो और भी Alexa और भी मन हो सकती है जो आपका company में और भी mail server हो सकती है उसके सब communication करने के लिए यहाँ पर SMTP protocol का use होती है then इसके बाद XN server 2019 जो latest version है जो अभी आपको Microsoft के official site में जाएंगे तो आपको दिखाए देगा जो XN server का latest version 2019 version the release is that XN server can be deployed on Windows server core for the first time जो देखें the release हुआ है जो XN server can be deployed on to Windows server core जो देखें एक Windows server का graphical होती है और भी होती है जो core version जो core version में भी यहाँ पर develop कर पाएंगे then इसके साथ यहाँ पर जो देखें additional Microsoft has returned the unified message features of exchange जो देखेंगे अगर आप XN server जो old version है old version के साथ जो latest version है जो 2019 का version जो दोनों में अगर आप compare करेंगे तो आपको problem आ सकती है जो देखें 2019 version में बहुत सारफ features यहाँ पर add हो चुका है जो इससे पहले version में नहीं था okay then इसके बाद यहाँ पर हम लोग जो देखते हैं there are the many version for Microsoft XN server then यहाँ पर हम लोग यहाँ पर जो दीके फास्ट वर्शन था जो 4.0 version then उसके बाद भी और भी version आया है तो ठीक है हम लोग उसको नहीं देखते हैं जो देखे 2003 वर्शन आया था then उसके बाद service pack 1 2003 का then service pack 2 तो इसी तरह यहाँ पर 2007 भी आया then 2007 का service pack 1 then service pack 2 then इसी तरह यहाँ पर Microsoft XN server का 2010 भी आ चुका है then service pack 1 service pack 2 then इसी तरह Microsoft XN server 2013 भी यहाँ पर आ चुका है देन इसके बाद यहाँ पर 2016 भी यहाँ पर आ चुका है देन जो लेटेस्ट वर्षन है वो है 2019 वर्षन ओके अगर आप सूच रहे होंगे जो यह सब वर्षन टोटली आपसोलेट हो चुका है और यह सब Microsoft टोटली आपडेट देना बंद कर चुका है में इसको सापोर्ट भी आप नहीं मिलती हैं जो दीके कोई कोई कुछ कुछ जगह में Microsoft 2013 भी अभी चलती है बट ज्यादा तर यहाँ पर यूज होती है 2016 बर्षन और कुछ 5-1 पर्षन 2019 को यूज करते हैं जो आने वाले दिन में यहाँ पर जो Microsoft Excel Server 2016 से 2019 यह migration हो जाएगा तो दीके आने वाले दिन में यह 2013 जो है Excel Server का इसका टोटली आपसुलेट हो चुका है और इसका सर्विस भी टोटली क्लोस कर चुका है अगर आप Excel Server 2013 का एक्जाम देने जाएंगे तो आपको मिही मिलेगा आपको 2016 का एक्जाम देना परेगा तब यह आप कौलिफाइग कर पाएंगे देन यहाँ पर Microsoft Excel Server का 2019 वार्षिन जो है ओ थोरी दिन पहली लांच हुए थी तो अभी यहाँ पर काम हो रही है तो आने वाले फ्यूचर में शायब यहाँ पर 2019 सबके पास एविलेबल हो जाएगा तो आई होब आप लोग को थोड़ा सा समझ में आ चुका होगा जो Microsoft Excel Server क्या होती है ओके इसके बाद हम लोग जो देखते हैं जो exam code क्या है जो अभी जो conservation latest आप exam दे पाएंगे अगर आप Microsoft exam त्यार कर रहे हैं आप देना चाहते हैं दे उसके साथ अगर आप और भी थोड़ application करना चाहते हैं आपके लिए कौन सा बुक अच्छा रहेगा अगर आप थोड़ा सा पढ़ना चाहते हैं घर में थोड़ा सा पैक्टिस भी करना चाहते हैं अगर आपके परसलाब बगड़ा है तो तो चलिए मैं ओ भी मैं आप लोग को बोल देता हूं ओके तो देखें य जो अभी जो लेटिस्ट एक्जाम कोट है एक्जाम कोट है 70 x 345 जो एक्जाम कोट है ओके यहाँ पर जो देखें मैं पहली बोल चुका हूं जो देखें एक्सेंट सेर्वार 2013 का जो भर्षन था यह टोटली आपसलेट हो चुका है और इसका सापोर्ट भी टोटली बंद कर दिया है Microsoft ने अभी जो चल दिये जो 2016 वर्षन तो अगर आप 2016 का एक्जाम देना चाहते हैं तो आपको इसी पेपर में देना पड़ेगा जो है 75 x 345 जो प्राइस है आप देख सकते हैं जो देखें 165 डॉलर हैं ओके अगर आप इंडिया करेंसी में कॉन बट करेंगे तो आ यहाँ पर जो देखें Language यहाँ पर बहुत सब्सक्राइबल है जो देखें English, Spanish, Chinese, France, German, अगर आप एक्जाम देना चाहते है तो यहाँ पर शीडूल का अगर आप एक्जाम देना चाहते है तो यहाँ से सदूल कर दीजे आप कॉन सा लोकुश्चिन में एक्जाम लेना चाह जो देखिए यहाँ पर all information यहाँ पर है जो देखिए plan, deploy, manage and troubleshoot mailbox database यहाँ से 15-20% यहाँ पर आपको question मिल जाएगा then यहाँ पर plan, deploy, manage and troubleshoot client access यहाँ पर 15-20% यहाँ से भी मिल जाएगा अगर आप इस plus के उपर click करेंगे तो यहाँ पर all details यहाँ पर आपको मिल जाएगा so यहाँ से आप थोड़ा सा देख भी सकते हैं जो exam का preparation जो exam में क्या आ सकती है तो थोड़ा सा आपको यहाँ से guide मिल जाएगा okay so दीखें यहाँ पर 1,2,3,4,5,6 यहाँ पर total six point है तो अगर आप थोड़ा सा details में देखेंगे तो आपको थोड़ा सा knowledge मिल जाएगा जो exam में क्या आ सकती है जो questions पगर ओके तो मैं इस वीडियो की definition link में मैं इसका link दे दूँगा तो अगर आप चाहेंगे तो जाके थोड 20 way 100 by 345 तो इसके लिए आप कौन सा book लेना चाहते हैं जो आप थोड़ा सा घर में practice कर सकते हैं then थोड़ा सा और भी better knowledge भी ले सकते हैं तो इसके लिए आप एक काम करिए जो देखें इस book को ले लीजें जो यह Amazon में मिल जाती है जो देखें इसका price भी बहुत थोड़ा सा कमी हैं तो कोई भी problem नहीं होगा ओके जो देखें एक्जाम है जो 1700 by 345 तो यह book आप ले लीजें जो देखें design and developing Microsoft Microsoft Excel 2016 तो यह आपको green color का यह book का जो cover है सेन ऐसा ही रहेगा तो कुछ भी problem नहीं होगा then यहाँ पर 2016 का version है then इसके बात यहाँ पर 2017 का भी एक version launch हुआ है तो अगर आप 2016 का version लेना चाहते हैं कोई भी problem नहीं होगा तो better option है तो आप 2017 का version ले लीजी okay तो दीखें 2017 के version ले लीजें तो आपके लिए कोज भी problem नहीं होगा तो आप इस book को follow करिए तो आप easily crack up कर पाएंगे जो exam के लिए okay so I hope आप लोग को totally समझ में आ चुका होगा जो दीखें Excel server क्या होती है then Excel server का हम लोग कैसे use होती है then Excel server के किने तरह की version होती है and जो latest version कौन सा है then अभी जो version जो चल दीए कौन सा version है जो अभी जो चल दीए जो 2016 version ज्यादा तर यूज होती है then कोई कोई जगा में 2013 भी चलती है but one से two percent तक ज्यादा तर यहाँ पर 2016 यूज होती है then जो 2019 का जो version है यह भी थोड़ा सा कमी use कर रहे है okay तो आने वाले इन एक दो साल में 2019 में सब लोग use करेंगे okay तो दीखें यह है exam का schedule तो अगर आप exam देना चाहते हैं तो यहां से schedule कर सकते है then अगर आप इस book को खरीदना चाहते है तो आपके लिए और भी benefit रहेगा I hope आप लोग को totally समझ में आ चुका होगा जो extension server क्या है अगर आप लोग कोई भी problem वारी है तो आप प्लिस comment section में जरूर दे दीजे तो मैं आप लोग के लिए जरूर reply कर दोंगी and इस वीडियो को like and share करना ना खुरिए अगर आप लोग ने अभी तक भी networking गुरुची चनल को subscribe नेगा तो चनल को please subscribe कर दीजे और bell icon को press कर दीजे तीज से क्या होगा मैं जब भी नए वीडियो दोंगी तो पहले आपको notification मिल जाएगा and आप लोग कौन सो topic के उपर tutorial चाते हैं तो आप please comment section में जरूद दीजे तो अने बहले दिन में हम लोग कोशिश करेंगे उस topic के उपर आप लोग को tutorial देने के लिए अगर आप skill server क्या है skill server को कैसे download करेंगे कैसे installation करेंगे अगर आपको नहीं पता है तो मैं इसके उपर पहले से tutorial क्या हूँ आप लोग ने देखा होगा नहीं तो इस वीडियो की definition link पर मैं देदूँगी आप चरूर एक बड़ वाच कर लिजी तो better option आगा नहीं तो चैनल में जाके playlist को एक बद देखिए तो हाँ पर आपको skill server गोल के एक playlist मिल जागा तो आहांसे भी आप वाच कर सकते हैं